हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Bihar state power holding company limited BSPHCL की न्यू नोटिफिकेशन के बारे में और इसके अप्लाई प्रोसेस के बारे में, और साथ में फ्रेंड्स इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस क्या है, कौन-कौन इसमें आवेदन कर सकता है, इन सभी डिटेल्स के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो ये नोटिफिकेशन है ये आपकी 4016 Post के लिए आपकी जारी की गई है और ये आपका फ्रेंड्स दोबारा से जो फॉर्म है ये आपका रीओपन हुआ है। अगर आपने इस वैकेंसी के लिए पहले से आवेदन किया हुआ है तो आपको दोबारा से आवेदन करने की ज़रूरत नहीं है, पर अगर आप पहली बार यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आप इसकी वैकेंसी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। लिंक आपको jobrasta डॉट कॉम पर देखने को मिल जाएगा और डिटेल्स आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में और पिंड कमेंट में मैंने आपको पहले से ही प्रोवाइड की हुई है। अब बात करेंगे यहाँ पर इसके न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपके सामने Bihar state power holding company limited का आवश्यक सूचना आपको यहाँ पर जारी की गई है, जिसमें विज्ञापन संख्या जीरो वन स्लैश दो हज़ार चौबीस, जीरो टू स्लैश दो हज़ार चौबीस, जीरो थ्री स्लैश दो हज़ार चौबीस, जीरो फोर स्लैश दो हज़ार चौबीस और zero five slash two thousand twenty four. इसके लिए फ्रेंड्स जो नोटिफिकेशंस हैं जिसमें आपकी सहायक कार्यपालक अभियंता जीटीओ, कनीय विद्युत अभियंता जीटीओ, पत्राचार लिपिक भंडार सहायक या कनीय लेखा लिपिक एवं टेक्नीशियन ग्रेड 3 की जो ये वैकेंसी है ये आपकी दोबारा से रीओपन कर दी गई है। इसके लिए फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर जो वैकेंसीज हैं वो आपकी दोबारा से यहाँ पर जारी हुई हैं। जैसे जी ए ई जी टी ओ के लिए आपकी टोटल यहाँ पर 86 वैकेंसीज हैं और जे ई जी टी ओ के लिए आपकी 113 वैकेंसीज हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी सी ए और एस ए के लिए 806 और 115 वैकेंसीज रहेंगी। जे एस ए के लिए जो कि अकाउंट क्लर्क है इसके लिए 740 वैकेंसी है और टेक्नीशियन ग्रेड 2 के लिए 2156 वैकेंसीज हैं, जिसके लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। ऑनलाइन आवेदन कब से स्टार्ट होंगे? तो ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होंगे 1 अक्टूबर से 15 अक्टूबर 2024 तक। तो आप इन डेट पर इसमें आवेदन यहाँ पर कर पाएंगे। अब यहाँ पर देखिए इंस्ट्रक्शंस आपको क्या कहा गया है कि जो अभ्यर्थी पहले से आवेदन भर चुके हैं उन्हें पुनः उस पद पर नए सिरे से आवेदन करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा नए अभ्यर्थी अपनी जो भी शैक्षणिक योग्यता है या फिर जो भी एलिजिबिलिटी है ऑनलाइन आवेदन भरने के पूर्व वेबसाइट पर जो भी विज्ञापन है उससे आप चेक कर सकते हैं। उपरोक्त पदों के लिए जो होने वाली सीबीटी के कार्यक्रम है वो आपके जल्दी ही जारी किए जाएंगे। बाकी विज्ञापन की जो भी शेष शर्तें हैं वो यथावत रहेंगी, मतलब जो पहले का नोटिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग ही वैकेंसी आपकी रहेगी। जैसे टेक्नीशियन ग्रेड 3 है, इसमें अब आपकी वैकेंसी है 2156, पर पहले जो वैकेंसी निकाली गई थी टेक्नीशियन ग्रेड 3 के लिए इसमें ओनली आपकी 2000 Post थी। इसमें फ्रेंड्स जो वैकेंसीज हैं वो आपकी यहाँ पर अब बढ़ा दी गई हैं इस Post के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, तो यहाँ पर देखिए मैट्रिकुलेशन पास आउट होना ज़रूरी है, साथ में 2 साल का आईटीआई सर्टिफिकेट इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में आपके पास होना चाहिए। और जो ये आईटीआई है या तो एनसीवीटी हो या एससीवीटी अप्रूव्ड हो तो ही आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अपीयरिंग कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है अप्लाई करने के लिए। डेट ऑफ सबमिशन तक आपका ये कंप्लीट होना चाहिए। प्रोबेशन पीरियड दो साल का रहता है और उसके बाद आपका यहाँ पर जो है पीरियड ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद आपकी जो है जॉब परमानेंट हो जाती है। इसके बाद जो सैलरी आपको मिलती है वो आपको जानकारी दी गई है। इसके बाद फ्रेंड्स एज लिमिट 18 से सैंतीस साल रहेगा और रिजर्वेशन सिर्फ बिहार के कैंडिडेट को ही मिलता है, अदर स्टेट कैंडिडेट को कोई भी रिजर्वेशन नहीं मिलता। जो फीस है जनरल कैंडिडेट के लिए या आपके ईबीसी या बीसी के लिए वो पंद्रह सौ रुपये है, बाकी अदर कैंडिडेट के लिए तीन सौ पचहत्तर रुपये फीस है जो कि आपको ऑनलाइन मोड में जमा करानी होती है। इसके लिए फ्रेंड्स आपका जो ऑनलाइन फॉर्म है उसका फ्रेंड्स यहाँ पर जो आप फॉर्म अप्लाई करेंगे इसके लिए जो आपका सिलेक्शन होगा वो CBT means computer based exam के बेसिस पर होने वाला है और सिलेबस भी आपका जो है इसी नोटिफिकेशन में अटैच किया गया है जिसकी जानकारी आप चेक कर सकते हैं। कैसे अप्लाई करना है तो फॉर्म अप्लाई का वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा जैसे ही इसका लिंक एक्टिवेट हो जाएगा। आप फ्रेंड्स स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए सिलेबस आपको दिया गया है टेक्नीशियन ग्रेड थ्री का। तो आपके फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए general knowledge, basic knowledge of computer, आपका टेक्निकल पेपर से रिलेटेड क्वेश्चंस, आपके लॉजिकल रीजनिंग है, जनरल हिंदी है, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे और जनरल इंग्लिश से रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। तो जो टॉपिक है वो आपको यहाँ पर दिए गए हैं। मैंने डिटेल में इसका पहले से ही एक वीडियो बनाया हुआ है, आप उस वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं, देखिए जो नेक्स्ट वैकेंसी है कॉरेस्पॉन्डेंस क्लर्क या स्टोर असिस्टेंट की। अब यहाँ पर देखिए आपकी जो वैकेंसी है सीसी में ये डेढ़ सौ है, स्टोर असिस्टेंट में आपकी अस्सी है। पर पहले जो ये वैकेंसी थी फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो अब नई वैकेंसी है वो आठ सौ छह और एक सौ पंद्रह वैकेंसी आपकी यहाँ पर जारी की गई है, मतलब वैकेंसीज यहाँ पर अब आपकी बढ़ गई हैं। और इसके लिए फ्रेंड जो क्वालिफिकेशन है वो डिग्री आपके पास किसी भी डिसिप्लिन में है, आप यहाँ पर इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। सेम दो साल का प्रोबेशन पीरियड रहेगा, इक्कीस से सैंतीस साल आपका इस पोस्ट के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है। बिहार कैंडिडेट को ही रिजर्वेशन मिलेगा। फीस भी आपकी सेम है, जनरल बीसी ईबीसी के लिए पंद्रह सौ रुपये, बाकी के लिए तीन सौ पिचहत्तर रुपये। और यहाँ पर भी आपका जो सिलेक्शन है वो आपका सीबीटी मोड में ही होगा। और इसी नोटिफिकेशन के नीचे आने पर आपको यहाँ पर देखिए आपका general knowledge, logical reasoning, quant, general English and comprehension, ये फ्रेंड्स इसके अलावा general Hindi, basic knowledge of computer, इससे रिलेटेड देखिए क्वेश्चंस आपके यहाँ पर पूछे जाएंगे। तो ये फ्रेंड्स आपको इसका सिलेबस भी यहाँ पर दिया गया है। अब इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अगर आप किसी और वैकेंसी का चेक करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए आप जेई का नोटिफिकेशन अगर आप चेक करना चाहते हैं या फ्रेंड्स आप एई नोटिफिकेशन का चेक करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो वैकेंसी है वो आपकी बढ़ गई है। इसमें फ्रेंड्स जो क्वालिफिकेशन है वो तीन साल का डिप्लोमा है इलेक्ट्रिकल में, अगर आप इस पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो। अगर बात करें फ्रेंड्स आपके यहाँ पर एई की, तो इसके लिए भी फ्रेंड्स जो क्वालिफिकेशन आपका यहाँ पर रिक्वायर्ड किया गया है वो है आपका डिग्री या फ्रेंड्स जो आपका बी बीटेक है, बीएससी इंजीनियरिंग है, वो आपके पास इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में होना ज़रूरी है आवेदन करने के लिए। इसके लिए फ्रेंड जो फीस है वो आपकी सेम रहेगी, एज क्राइटेरिया इक्कीस से सैंतीस साल है आवेदन करने के लिए।
अगर आप दूसरे नोटिफिकेशन को भी देखेंगे तो यहाँ पर आपका जो एज क्राइटेरिया है वो 18 से 37 साल है। तो ये फ्रेंड्स पोस्ट वाइज अलग अलग क्वालिफिकेशन जो है वो आपकी दी गई हैं, अलग अलग आपका एज जो एज लिमिट है वो आपका दिया गया है। रिजर्वेशन सिर्फ बिहार के कैंडिडेट को मिलता है, फीस आपकी यहाँ पर सेम रहेगी। इसके बाद फ्रेंड्स जूनियर अकाउंट क्लर्क, अब इसकी देखिए जो वैकेंसी है जूनियर अकाउंट क्लर्क की, इसमें आपकी 740 वैकेंसीज हो गई हैं। पहले जो वैकेंसी थी ये आपकी सिर्फ 300 वैकेंसीज थी। इसमें फ्रेंड जो क्वालिफिकेशन है वो ग्रेजुएट मांगा है, पर ये मांगा है कॉमर्स में। तो अगर आप कॉमर्स में ग्रेजुएट हैं तो ही आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। प्रोबेशन पीरियड 2 साल का ही रहेगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर एज लिमिट जो है इस पोस्ट के लिए वो 21 से 37 साल है और जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो आपकी यहाँ पर सेम ही लगेगी। और इसके लिए भी फ्रेंड्स जो आपका सीबीटी मोड होगा इसमें फ्रेंड्स जो सिलेबस आपका रहने वाला है वो सिलेबस देखिए आपको यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पर जो एक्स्ट्रा टॉपिक है वो कॉमर्स जोड़ दिया जाएगा, क्योंकि कॉमर्स से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, क्योंकि डिग्री आपकी कॉमर्स में यहाँ पर रिक्वायर्ड रहती है इस पोस्ट के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स नोटिफिकेशन आपका यहाँ पर जारी हो गया है, ये ऑफिशियल शॉर्ट नोटिस है। इसमें फ्रेंड्स जो वैकेंसीज हैं वो अब आपकी यहाँ पर एक तरह से डबल ही हो गई हैं, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर जो वैकेंसीज है न्यू वैकेंसीज हैं वो आपकी जारी हो गई है। 1 अक्टूबर से फॉर्म आपके स्टार्ट हो जाएंगे, 15 अक्टूबर तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। मैंने इसका फॉर्म अप्लाई का वीडियो पहले ही प्रोवाइड किया हुआ है। बाकी फ्रेंड्स इस पोस्ट के लिए कैसे आप आवेदन कर सकते हैं, अगर आप फ्रेश कैंडिडेट हैं तो उसके लिए भी हम वीडियो जल्दी ही आपको प्रोवाइड करेंगे। बाकी की जानकारी आप Bihar state power holding company limited की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर या फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो आपको यहां पर अप्लाई का लिंक मिल जाएगा। साथ में फ्रेंड्स डिटेल मैंने आपको jobrasta डॉट कॉम पर पहले से ही प्रोवाइड की हुई है। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.